तो इस वीडियो के अंदर ये वीडियो आप सबकी जो है डिमांड पर बनाई गई है। आप सब बार बार मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट करके पूछ रहे थे कि सर हमें ये बता दीजिएगा कि आप जिन किताबों से पढ़ाई कर रहे हैं वो कौन-कौन सी किताबें हैं, संविधान के लिए कौन सी इस्तेमाल कर रखी है, मूल विधि के लिए, या फिर जो प्रीवियस ईयर में जो 2021 में जितने भी पेपर हुए थे वो हमें कहाँ से मिलेंगे। तो आपकी डिमांड पर ये वीडियो रिकॉर्ड की गई है और इस रिकॉर्ड जितना भी चीज़ें मैं आपसे कुछ चीज़ें सवाल भी पूछूँगा जो प्रीवियस ईयर में आ चुके हैं, तो पूरा वीडियो जो है फुल एंजॉय के साथ में। और आप इन आप अगर इन किताबों को लेना चाहते हैं तो आप कहीं भी जहाँ भी आपके नज़दीकी जो है बुक स्टोर होगा वहाँ से आप ले सकते हैं। खैर मैं कुछ चीज़ों को आपको बता देता हूँ जो आपके लिए जो है ज़रूरी है। आप पूछ रहे थे कि सर किताबों का कौन-कौन सी किताबें हैं जिनसे जो है हमें आ, अच्छा जो है बेनिफिट मिल सकता है, तो वो चीज़ें मैं आपको कुछ शेयर करता हूँ। बाकी देखिए रिमेनिंग विश्व हिंदी सम्मेलनों के मैंने आपको बताया था UPSI में हर पेपर में एक सवाल आया था, तो 12 विश्व हिंदी सम्मेलन हुए हैं अब तक, और उन सबकी जो है मैंने एक अपनी जो है सेल्फ मेड जो है ट्रिक मैंने बनाई थी, वो वीडियो है वो आप देख लेना। ये पूरा जो है मैंने वीडियो करवाया था। UPSI हिंदी में क्या-क्या पूछा जाता है, किस तरीके से जो है हिंदी का पेपर जो है आता है या फिर आया था, वो सब जो है इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। UPSI 2021 के सभी पेपर्स यानी कि हिंदी, मैथ्स, मूल विधि या रीजनिंग हो, जितने भी पेपर जो हैं वो अब तक ऑलमोस्ट मैं लगा चुका हूँ। बस दो या तीन पेपर बचे हुए हैं, उसके बाद में एक वीडियो आएगा तो वो पूरा जो है एक्सपीरियंस बेस्ड होगा, तो उसको आप जो है एक बार जब जो है देख लेना। अब चलिए मैं मुद्दे की बात करता हूँ। अब देखिए आगे की चीज़ों को मैं एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे ये सवाल कई बार जो है बहुत ज़्यादा UPSI में पूछा गया था ये सवाल, बाकी यहाँ पर लिखा नहीं UPSI लेकिन आया था, लेकिन सवाल थोड़ा सा चेंज हो गया था। सवाल ऐसे था, एक प्रश्न में दे रखे हुए हैं पांच नाम, और पांच नाम में बोला गया था इन पांचों नाम में से कितने नाम हैं जो स्त्रीलिंग हैं, दो हैं या तीन है, वो ऑप्शन में दे रखा था एक दो तीन चार, इस तरह से टिक करना था। तो आपको पुल्लिंग स्त्रीलिंग पहचानना बहुत आसान है और हर पेपर में आया था। इसको पहचानने का मेरे पास तो तरीका एक ही है, मैं इसमें क्या लगा देता हूँ, इस शब्द से पहले मेरा या मेरी लगा के देख लेता हूँ, ठीक है। ज़्यादातर आप मेरा मेरी लगा के देखेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। छोटा छोटी कर लीजिएगा, है ना, बड़ा बड़ी कर लीजिएगा, आराम से आ जाएगा। बस री लग गया समझ लो लड़की है, मतलब स्त्रीलिंग है, और रा लग गया मतलब पुल्लिंग है। Is that clear? अब देखो यहीं पर आप देख लीजिएगा, मेरी मजा या मेरा मजा, मेरा मजा होता है ना तो पुल्लिंग क्या हो गया बताओ, मेरा मजा हो गया। अब देखो मेरी सजा होती है, मेरी कजा मेरी रजा, इज दैट क्लियर? तो हम आराम से इनसे जो छांट पा रहे हैं, देखो इनको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, आपको बार बार जो है ये क्वेश्चन पेपर में जो है वो देखने को मिलता है, तो इसलिए मैं नहीं चाहता कि आपके आगे जो है और भी सवाल जो है वो गलत हो जाएं। अब आप देखिएगा ये सवाल को आप देखना, यहाँ पर देखो पुल्लिंग शब्द छांटना आपको, तो ये दवा, मेरी दवा होता है ना, ना ना ये तो स्त्रीलिंग हो जाएगा। मेरी निर्धनता होता, मेरा निर्धनता नहीं होता, मेरी निर्धनता होता है, तो ये गलत हो जाएगा। बाद में बड़ी दुर्घटना हुई है, ठीक है, मेरी दुर्घटना कह लो, मेरा दुर्घटना थोड़ी होता है, मेरी दुर्घटना या बड़ी दुर्घटना होती है। तो ऐसे में बुढ़ापा, मेरा बुढ़ापा आ गया, मेरी बुढ़ापा नहीं होता। तो बस बोले सत्यनारायण भगवान की जय। आप किसी भी प्रश्न पर लगा करके सब शब्द को देख लेना, आपका ये सवाल कभी गलत नहीं हो सकता। आप यूपीएससी के जितने पेपर हैं वो आप उठा के देख लेना, ये हो जाएगा। तो इसमें अच्छी बात ये ये लगी मुझे, देखिएगा एग्जैक्टली क्वेश्चन दे रखा है, नीचे आंसर दे रखा है और किस एग्जाम में ये पूछा गया है वो यहाँ पर लिखा हुआ है। तो अच्छा लगा, मतलब मुझे अच्छा लगा इसलिए मैंने इसको बाय किया। जितना का भी होगा, अब ये तो मुझे ध्यान नहीं कितने का मैंने लिया था, लेकिन जितने का भी हो ये है इसमें। ये देखिएगा थ्री ट्वेंटी फाइव है, लेकिन शायद हो सकता है दस बीस रुपये कम का ही मिलता है, जो भी होगा आप देख लेना। इसके बाद में ये देखो बहुत अच्छे हैं, जैसे यहाँ पर देखिएगा कितना अच्छा शब्द है। जो शब्दांश किसी शब्द के अंत में जुड़कर नया शब्द बनाते हैं उसको हम क्या बोलते हैं। बहुत सिंपल है, देखिए समास होता है, प्रत्यय होता है, संधि या उपसर्ग होता है। वो हमेशा प्रत्यय होता है, यानी उपसर्ग आगे लगता है, प्रत्यय किसी भी शब्द या शब्दांश के जो है वो पीछे लगता है। तो इन सब चीज़ों को आप समझ लेंगे। संधि का मतलब क्या होता है, समास का मतलब, उपसर्ग का मतलब आराम से आप कर सकते हैं। जैसे वीर पुत्र को जन्म देने वाली को क्या बोलते हैं, वीर प्रसु, प्रसु होता है ना, महिला होता है। वाक्य विग्रह का मतलब क्या होता है, वाक्य विग्रह का मतलब होता है अलग अलग करना, मतलब वाक्य खंडों को अलग अलग करना। जो व्याकरण को अच्छी तरह जानता हो उसके लिए क्या होता है, वैयाकरण। ये कई बार जो है शुद्ध शब्द में भी आया है, तो इसलिए आपको जो है गलत नहीं करना है, ठीक है। मैंने ये सवाल जो है इसलिए रखे थे ताकि थोड़ा सा अच्छा मतलब अच्छा लगे। देखिए उचित अनुचित का ज्ञान रखने वाला शब्दांश के लिए क्या होता है, विवेकी, चतुर, ज्ञानी, दूरदर्शी नहीं होता। इसके साथ ही में देखिएगा वे शब्द जो प्रक, जो प्रकृति, प्रत्यय अथवा दूसरे शब्दों के योग से बने होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, यौगिक, यानी कि जुड़ करके बनते हैं। योग, रूढ़, रूढ़, सरल, ये सब आपको जो है पता होना चाहिए। चलेगा, अब देखिएगा मैं कुछ चीज़ों को आगे एक्सप्लेन करता हूँ। ये सारे सवाल हैं जैसे यहाँ पर पूछा गया है, बिजली का पर्यायवाची नहीं होता है, तो बिजली का कौन सा पर्यायवाची नहीं होता है इसे देखिए, तड़ित है, तड़पड़ाती है, चंचल है, सौदामिनी है, ये चंचरी जो है नहीं होता। तो इन सब चीज़ों को जब आप पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। से मृगधर का पर्यायवाची है चंद्रमा, ये सबको पता होना चाहिए। रसाल, रसाल में जिसमें रस भरा रहता है, आम के अंदर रस भरा रहता है, ठीक है। विष्णु का पर्यायवाची नहीं है, विष्णु मतलब मुक्त पुरुष नहीं। देखो चक्रपाणि चक्र होता है, केशव, केश और दामोदर, ये सब कृष्ण भगवान, विष्णु भगवान के हैं। तो इनको जो है धीरे धीरे अगर आप याद करेंगे तो याद हो जाएंगे। चलिए अब आगे हम थोड़ा बढ़ जाते हैं। अब देखिए भारतीय संविधान के लिए संविधान क्योंकि UPSI में आता है तो उसको देख करके मुझे लगा कि मुझे ये जो है बुक अच्छी लगी। इसके अंदर क्या चीज़ें जो और मतलब अच्छा लगता है पढ़ने से, वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, मैं जिनको पढ़ रहा हूँ स्वाभाविक सी बात, ऐसा नहीं किसी का प्रमोशन कर रहा हूँ या कुछ ऐसा कर रहा हूँ, नहीं, आपने पूछा इसीलिए मैंने इसको रिकॉर्ड करके बता रहा हूँ। अच्छी चीज़ है इसलिए मैं आपको ये सजेशन दे रहा हूँ कि ये जो है अच्छी है। अब देखो, जैसे संविधान है, ये आपको पता है UPSI में मूल विधि है, C R P C, I P C या फिर संविधान, बहुत प्रश्न आते हैं, तो इन सबको जो आपको पढ़ लेना है अच्छे से। इसमें देखिएगा आपको क्या देखने को मिलता है, नी-, राजनीति यानी विदेशी है, और पेपर्स आपको सॉल्व जो है आपको देखने को मिलेंगे, अच्छा है। इसके साथ ही मैं ये इस पर क्या क्या देखे, भूगोल के बारे में, भूगोल ये अलग विषय है, ठीक है, ये अलग अलग चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। इस तरह की जो है किताबें और भी हैं इनकी, वो आप देख लेना जो भी है। अब देखिएगा इसमें अच्छा मुझे क्या लगा, जैसे अब मैं आपके सामने ही जो है एक सवाल रख लेता हूँ कि संविधान के प्रावधानों के अंतर्गत पंचायत चुनाव कराने का निर्णय कौन करता है। ये आपके सामने बहुत अच्छा सवाल है। बताओ, केंद्र सरकार, राज्य सरकार, भारत के चुनाव आयुक्त या राज्य चुनाव आयुक्त, कौन करता है बताओ। पूछा है उसने पंचायत के चुनाव, ये लोकसभा के चुनाव नहीं करवा रहा है, पंचायत के चुनाव। जैसे आपको पता है ना अभी वर्तमान में जो है पंचायत के चुनाव आपको देखने को मिले, तो ऐसे में पंचायत, अब देखो ये प्रश्न है, ठीक है, ये प्रश्न है। अब इसका एग्जैक्टली आंसर आप या तो पीछे देखेंगे आगे देखेंगे, इसमें कुछ नहीं करना, आप जस्ट इसके नीचे आ जाइए, ये आपके सामने देखो इसके आंसर दे रखे, इसके नीचे आंसर दे रखे। जब मैंने ये नीचे देखा तो मुझे अच्छा लगा। अब जैसे ये क्वेश्चन है थर्टी टू, थर्टी टू का आंसर देखेंगे तो देखो थर्टी टू का आंसर जो है आपको यहाँ मिल जाएगा, यानी कि थर्टी टू का जो हो जाएगा बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। Is that clear? याद हो जाएगा। यानी पंचायत और पंचायत का पूरा जो, जो कार्यभार संभालता है वो राज्य संभालता है, ना कि केंद्र। इस चीज को याद रखना। चुनाव आयुक्त जो होता है, भारत का चुनाव आयुक्त जो होता है वो लोकसभा के चुनावों को कंडक्ट है, जो केंद्र बड़े लेवल के होते हैं, ठीक है, चलेगा। इसके बाद में इन सबको आप पढ़ेंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा, बहुत ज़्यादा वो जो है नॉलेज आपके पास में इकट्ठी होगी। तो मुझे उम्मीद है कि आप अपनी पढ़ाई को जो है वो कम नहीं करेंगे। इसके बाद में देखिएगा, अब जैसे आप चैप्टर देखेंगे तो द स्टेट लेजिस्लेचर, राज्य विधानमंडल, ये पूरा जो है व्याख्या दे रखा है। साथ ही में जो है ये कुछ प्रश्न दे रखे हैं जो एग्जाम में जो है कई बार आ गए, और ये सवाल तो दो तीन बार रिपीट हुआ था UPSI में कि कितने राज्यों में जो है द्वि जो है विधानमंडल है, ठीक है, यानी कि विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है, तो वो छः है। इस छह के नाम आपको याद जो आना रहना चाहिए। इसके बाद ही में अब आपका एक बहुत सवाल था, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिमांड पर कि सर देखिए UPSI के प्रीवियस ईयर के जो पेपर हैं 2021 के, वो हमें कहाँ से मिलेंगे, तो उसके लिए मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, ये आपको मिल जाएंगे देखिए यूथ कंपटीशन टाइम्स की जो है एक इन्होंने अपनी एक गाइड कह सकता हूँ ये निकाली है और इसमें जो है वो पेपर यहाँ पर दे रखे हैं 58 2021 online all set question papers with solution, solution के साथ में दे रखा है, पेपर का सोल्यूशन दे रखा है और 58 इसमें दे रखे हैं जिसमें हिंदी है और रीजनिंग है, मूल विधि, संविधान, सामान्य ज्ञान है, तार्किक जो है वो रीजनिंग आपको देखने को मिलेगा और पेपर बहुत आसान था। अब देखिएगा जितना भी एग्जाम इसमें हुआ है वो सब जैसे UPSI का पहला बारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को हुआ था, ये मॉर्निंग शिफ्ट का तीनों शिफ्ट का दे रखा है, तो बहुत अच्छा है। देखो तैयार हम और आप तैयारी करने वाले विद्यार्थी हैं, आपको अगर कोई चीज़ अच्छी लग रही है आपके समझ में है तो आप ज़रूर शेयर करें, अपने फ्रेंड को ज़रूर बताएँ। मुझे लगा आपको इन्फॉर्म करना चाहिए, आपको मैंने बता दिया। तो हम और आप एक दूसरे के दोस्त हैं, एक दूसरे के समझ लो विद्यार्थी का जीवन जी रहे हैं, तो आपको अगर कुछ चीज़ें अच्छी लगती हैं या फिर कुछ चैनल्स जो अच्छे लगते हैं तो ज़रूर ज़रूर कमेंट करके बताया करें, और विद्यार्थी जो देख रहे हैं कमेंट को उनको भी समझ में आ जाए कि मैं रीजनिंग कहाँ से पढ़ूँ, मैथ्स कहाँ से पढ़ूँ। वो पढ़ रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, उनको अच्छा लगता है, तो एक्सपीरियंस जो होता है ज़रूर आपका जो हेल्प करता है। इसके साथ ही मैं अब आप थोड़ा सा नीचे देखेंगे, ये देखो UPSI के सारे प्रश्न हैं, बताओ क्या इनको कौन नहीं जानता, बताइएगा। देख करके दो मिनट में ख़त्म कर देता है क्वेश्चन को। ये बताओ ये जो ये जो डायग्राम वाले क्वेश्चन आते हैं डेटा वाले, कौन नहीं कर सकता, पूरा डाटा दे रखा है इसमें। अब बताओ देखो अंकित मूल्य निकालना है, ये देखो क्रमिक बट्टे दे रखे हैं, कुछ नहीं अंकित मूल्य मान लीजिए एक्स मान लिया, एक्स आपने अंकित मूल्य मान लिया, यहाँ पर जो है बट्टों को कर दो, नीचे सौ कर दो, बाद में लिख दीजिएगा जो विक्रय मूल्य है सत्रह साठ चौंसठ को, बस निकाल दीजिएगा। मतलब और देखो इन जगह जो है जो चिन्हों को जो है लगा के देखना है, चिन्हों को जब आप लगा के देखेंगे तो आराम से जो है आप इसे कर पाएंगे। अब देखो मैं मैं इस तरह के सवाल को इतना जल्दी कैसे कर पाता हूँ, बहुत सिंपल है। मैं सीधा सीधा क्या करता हूँ, मैं सीधे सीधे <clears throat> पहले आप मैं लास्ट वाला चिन्ह देखता हूँ, बराबर वाला, बराबर देखा यानी यहाँ पर चारों में बराबर आ रहा है, मतलब हमें दस लेकर के आना है। अब यार मुझे एक बात बताइए, कॉमन सेंस वाली बात है, सत्तर में अगर मैं पाँच का गुणा कर दूंगा और उसमें फिर भी मुझे बारह और जोड़ देना तो क्या दस आएगा? नहीं आ सकता। अगर मैं सत्तर प्लस पाँच जोड़ करके और बारह पाँच का गुणा कर दूंगा तो ये तो दस से बहुत आगे चला जाए, ये तो कभी नहीं हो सकता। इसके साथ में देखिए माइनस, एक बात बताइए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि सत्तर माइनस पाँच बट्टे बारह, बारह का तो डायरेक्टली पाँच में भाग जाएगा ही नहीं, और पूरी संख्या नहीं आएगी तो सत्तर में से आप क्या घटाएंगे, बारह से तो कम ही आएगी, ये तो कभी नहीं हो सकता। फाइनली मतलब देख करके जब आप प्रयास कर लेते हैं, प्रैक्टिस कर लेते हैं ना, तो बस आपको फिर दिमाग लगाने की जरूरत नहीं होती है, फटाफट सेकंड से पहले ही सवाल होते हैं। ये देखिएगा जैसे यहाँ पर ये पूछा गया था कितना, देखो भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है, यहाँ पर देखो इंदिरा पॉइंट दे रखा है। भारत का सबसे उत्तरी बिंदु लद्दाख में इंदिरा कॉल, उत्तरी भी बता रखा है ये वाला इंदिरा कॉल, दक्षिण में क्या है इंदिरा पॉइंट है। सबसे पश्चिमी बिंदु जो है गौर माता और या फिर गुहार मोती गुजरात में, और सबसे पूर्वी जो है वो किबिथू जो है अरुणाचल प्रदेश के अंदर है। तो ऐसे में इन चीज़ों को जो है याद कर लीजिएगा, मुझे नहीं लगता आपको जो है कोई प्रॉब्लम होगी। इसके साथ में देखो जैसे जीके के अंदर क्या होता है, जैसे सुप्रीम कोर्ट के जो वर्डिक्ट निर्णय होते हैं वो सब जो है पूछे जाते हैं। भाई देखो ये सब पढ़ना पड़ेगा, मूल विधि वगैरह, ठीक है, नहीं पढ़ेंगे नहीं हो। जैसे हिंदी में देखेगा ये बहुत ज़्यादा सवाल पूछा जाता है, मास मास कंजम्पशन का मतलब क्या होता है, ठीक है, व्या, व्यापक उपभोग, तो ये सब आपको पता रहना चाहिए। इंग्लिश के शब्द हैं, इनको आपको याद कर लेना चाहिए। अ, मुझे नहीं लगता आपको जो है आगे चल कर के कोई परेशानी होगी। जो मेरे पास में था, बाकी नोट्स बना रहा हूँ हर के। आप पूछते हैं सर मुझे नोट्स पीडीएफ कहीं से दे दीजिएगा, भैया बिल्कुल मत लीजिएगा, इससे बढ़िया तो किताब होती है, कहीं से ले लो, नोट्स ऑलरेडी उसमें रिकॉर्डेड हैं। मैं नहीं चाहता आप टाइम वेस्ट करें, आप खुद के नोट्स बनाएं, समय लगेगा, एक महीने की जगह दो महीने लग जाएंगे, लेकिन आप अपना बनाएंगे तो आपको समझ में बेहतर आएगा। किताबों को ऐसे तो किताबों में ही बहुत कुछ लिखा हुआ है जिनको हम खुद नहीं पढ़ पाते। तो विशेषकर आप समय निकालिए, पढ़िए, तैयारी करिएगा। और UPSI का पेपर जब आप देखेंगे ना, कुछ भी नहीं था पेपर में बस, लेकिन ग्रुप पढ़ना तो पड़ेगा, मैथ रीजनिंग हो, मूल विधि हो, संविधान हो, सारे चैप्टर सारे टॉपिक्स पढ़ने पड़ेंगे, नोट्स बनाने पड़ेंगे, मेहनत तो लगेगा। लेकिन ये कहें कि बहुत बड़ा पेपर है और ससुरा हो नहीं सकता, ये एकदम गलत बात है, ऐसा नहीं है। आपके सामने मैंने पेपर जो है वो रखा हुआ है, चलेगा। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर करें। Thank you.